Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. नमस्ते, कैसे हैं आप सब? चैनल पे आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना, शेयर भी कर देना, ठीक है। और आज के थंबनेल से तो आपको पता ही लग गया होगा कि मैं किस टॉपिक पे वीडियो बनाने वाली हूँ, ठीक है। बाकी वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। और मेरा ये लुक कैसा लग रहा है, मैंने ये लुक क्रिएट किया है अपना कुछ पर्सनल तरीके से। लोग दो जोड़ी करते हैं, मैं एक कर रही हूँ यहाँ पे, देखो। ये सब छोड़ो, आप आप मेरे चैनल पे जाओ, उसको सब्सक्राइब करो सबसे पहले, लाइक कर देना, वीडियो को शेयर कर देना ताकि आगे हेल्प मिले लोगों को, बालों से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम होती है मैं उसके बारे में बताती हूँ, ठीक है। कुछ भी क्वायरी हो आप मुझे डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं, डीएम कर सकते हैं, ठीक है, और कमेंट्स कर सकते कमेंट्स कर सकते हैं जिसमें मैं आपको रिप्लाई कर सकती हूँ, ठीक है। मैं आपके सारे कमेंट्स का रिप्लाई दूंगी। अब मेरे चैनल पे जाइए, सारी वीडियो को देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। बाकी अब मैं स्टार्ट करने वाली हूँ वीडियो अपने हेयर पे, बाकी आप थंबनेल से पता ही लगा चुके हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना लेट करें।
फ्लावर में तो आप कोई सा भी फ्लावर ले सकते हैं। यहाँ पर मैं लेती हूँ तीन चार तरीके के फूल लेती हूँ। जैसे मैंने इसके अंदर लिया है गुलाब का लिया है, चमेली का भी है और हिबिस्कस यानी गुड़हल का भी है। और इसके बाद मैं लेती हूँ इसके अंदर रीठा, शिकाकाई और आंवला। तो ये सारी चीज़ें हमें ले लेनी है, थोड़ी मात्रा में लेनी है, ज़्यादा मात्रा में नहीं लेनी है। और दो से तीन चम्मच हम लेंगे ये मुल्तानी मिट्टी का पाउडर, क्योंकि हम इन सबको मिक्स करके बनाने वाले हैं तो अच्छा खासा ये मार्जिन में बनेगा ताकि आपके पूरे बाल कवर हो जाए। ये जो गुलाब की पत्तियाँ होती है ना, बालों के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। ये स्कैल्प पर लगाने से ना, जैसे अगर हम इसको स्कैल्प में इसका मतलब जो रोज़ वाटर होता है, गुलाब जल, वो बहुत अच्छा होता है। इसके अंदर क्या होता है कि गुलाब जल के अंदर होता है एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटी बैक्टीरियल गुण, जो कि इसको स्कैल्प जो होता है ना उसको अच्छे से अंदर से सफाई करता है और ये रूसी को दूर करने में भी हेल्प करता है। तो इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, ये बहुत अच्छा होता है बालों के लिए और आपकी बालों की ग्रोथ को भी प्रमोट करता है। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे कितने तरीके के फूल ले रखे हैं, काफ़ी तरीके के फूल है, चार से पाँच तरीके के फूल ले रखे हैं मैंने। तो यहाँ पर मैं इन पत्तियों के साथ जो मैंने ये मिट्टी लिया है, मुल्तानी मिट्टी, इन सबको थोड़ी देर के लिए मैं रख दूँगी, पंद्रह से बीस मिनट के लिए रख दूँगी ताकि ये अच्छे से गल जाए और एक दूसरे में अच्छे से मिक्स हो जाए। इसके बाद हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। अभी तो हम इसको रख देते हैं फ़िलहाल दस से पंद्रह मिनट के लिए। इसके बाद ही हम इसको ग्राइंड करेंगे, थोड़ा सा पानी डाल देंगे और, ताकि अच्छी मात्रा में हम इसे ग्राइंड कर सकें अच्छे तरीके से। तो ग्राइंड करने के बाद इसका कुछ इस तरीके का पेस्ट बन जाएगा, आप देख सकते हैं। बहुत ज़्यादा फाइन पेस्ट बनाना है हमको ताकि हमारे बालों में अच्छे तरीके से अप्लाई हो जाए। और वैसे भी आप जानते हैं गुड़हल के फूल बगीचे में देखने में जितने खूबसूरत लगते हैं ना, उतने ही अधिक फ़ायदे भी हैं इसके। तो आयुर्वेद में गुड़हल के फूलों का बेहतरीन हर्ब्स माना जाता है, जो कई समस्याओं का उपचार कर सकते हैं। ये खूबसूरत और ब्राइट फूल वाले समस्याओं को दूर करते हैं।
तो मतलब कि एक बेहतरीन दवा मानी जाती है इसे। ये फूल बालों के झड़ने से लेकर बालों के गिरने और डैंड्रफ दूर करने तक का उपचार करते हैं। गुड़हल के फूलों और पत्तियों की पीस कर इसका लेप अगर आप बालों में लगाते हैं ना तो इससे डैंड्रफ से आपको छुटकारा मिलता है। एक तो मेरे साथ ना ये बड़ा मसला होता है कि अगर मैं कोई रेमेडी वगैरह अगर यूज़ करती हूँ और मैं आपको स्क्रीन पे दिखाती हूँ ना तो वो मतलब दिखता कम है, वो गिर ज़्यादा जाता है। तो वो नीचे गिर गया तो मुझे इतनी देर मतलब क्या ही बताऊँ, हँसी तो आ ही रही थी, लेकिन फिर भी मैंने लगा लिया। मैंने नीचे से उठा के भी लगा लिया था, जो नीचे गिर गया था ना उसको भी उठा के लगा लिया था मैंने। और वैसे इसके अलावा मुल्तानी मिट्टी लगाने पर बालों पर बेहतरीन असर दिखने लगता है। इसके इस्तेमाल से सिर की खुजली दूर होती है, बाल मुलायम बनते हैं, हेयर फॉलिकल्स बेहतर होने में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है और ज़रूरत से ज़्यादा ऑयली बालों की दिक्कत से छुटकारा भी मिलता है। तो यहाँ पर हम पूरे स्कैल्प में लगा लेंगे, अच्छे तरीके से पूरे बालों में लगा लेंगे, लेंथ पर लगा लेंगे, ठीक है। इसके बाद 25 से 30 मिनट बाद अपने बालों को आप वॉश कर लीजिए। तो यहाँ पर मैं 30 मिनट के बाद ही, आधा घंटा तो मैं कम से कम रखती हूँ कोई भी रेमेडी हो, इसके बाद मैं बालों को धो लेती हूँ। तो आपको ये 30 मिनट तक रखना है। इसके बाद अपने बालों को आप वॉश कर लीजिए और वॉश करने के बाद आफ्टर लुक ऐसा लगेगा। आप देख सकते हैं बाल कितने ज़्यादा शाइन कर रहे हैं। ये मेरे धोने के बाद के बाल हैं, धोने के बाद जो मतलब सूख गए। हमको नेचुरल एयर में ही सुखाना है, ड्रायर वगैरह नहीं लेना है, ठीक है। और आप देख सकते हैं कितने ज़्यादा शाइन कर रहे हैं। रेमेडी अगर आपको पसंद आई तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करना और इसका रिज़ल्ट आप खुद देख सकते हैं। बाकी चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, लाइक भी कर देना, शेयर भी कर देना। बाकी बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि मेरी हर वीडियो आप तक पहुंच जाए। Bye guys.